Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस Video में हम दिल्ली में बीएससी नर्सिंग कोर्सेज के बारे में बात करेंगे। दिल्ली में कितने बीएससी नर्सिंग की कॉलेजेज हैं, उनमें कितनी सीटें हैं, कितनी फीस है, एडमिशन प्रोसीजर क्या है, तो ये पूरा एक दिल्ली की बीएससी नर्सिंग के रिगार्डिंग डिटेल्ड वीडियो है। तो आप भी अगर बीएससी नर्सिंग में एडमिशन लेना चाहते हैं तो ये वीडियो लास्ट तक देखते रहिए। तो मैं आपको यहाँ बता दूँ कि दिल्ली में बीएससी नर्सिंग के लिए जो गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेजेज हैं उनके अंदर तीन यूनिवर्सिटी के अंदर ये कॉलेजेज हैं। सबसे पहले है दिल्ली यूनिवर्सिटी में फाइव कॉलेजेज हैं बीएससी नर्सिंग के लिए। आईपी यूनिवर्सिटी जो इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी है उसके अंडर सिक्स कॉलेजेज हैं और एक तीसरी जो हमदर्द यूनिवर्सिटी है उसके अंदर एक कॉलेज है। यानी कि ये तीनों यूनिवर्सिटी द्वारा इनके अंडर जो कॉलेजेज हैं बीएससी नर्सिंग कोर्सेज करवाए जाते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि बीएचयू में इस बार जो एडमिशन होना है वो नीट बेस पर होना है। मैंने जो कल वीडियो बनाया था उसमें ये बताया था कि बीएससी नर्सिंग और आयुर्वेदा और जो बी फार्मा है उसके लिए अलग से एंट्रेंस एग्जाम होगा। तो ये एक मिस्टेक हो गई थी। ये जो बीएससी नर्सिंग के लिए बीएचयू में एडमिशन होगा वो नीट बेस पर ही होगा, तो आप इसको करेक्ट कर लें। जिपमर में भी इस बार बीएससी नर्सिंग के लिए जो एडमिशन हो रहा है वो नीट बेस पर ही होगा। अभी सबसे ज़्यादा जो डाउट कमेंट्स आते हैं वो इस प्रकार से आते हैं कि बीएचयू, जिपमर, दिल्ली में इनमें जो बीएससी नर्सिंग कोर्सेज है क्या इनमें मेल कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं? तो मैं आपको बता दूं कि इनमें बीएचयू में कोई मेल कैंडिडेट अप्लाई नहीं कर सकता। जिपमर में नाइन सीट हैं जिस पर मेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। दिल्ली की बात करें तो बीएससी नर्सिंग के कॉलेजेज में सभी में फीमेल कैंडिडेट एलिजिबल हैं, लेकिन एक जामिया हमदर्द यूनिवर्सिटी है, नर्सिंग का कॉलेज है जिसमें ten percent seat male candidate के लिए रिजर्व है इसमें। तो ये मैं सोच रहा हूँ आपका मेल फीमेल का जो बीएससी नर्सिंग के रिगार्डिंग डाउट है वो क्लियर हो चुका होगा। अभी हम बात करते हैं कि इसके अंदर जो बीएससी नर्सिंग है दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर कौन-कौन सी कॉलेज आती हैं बीएससी नर्सिंग के लिए। तो सबसे पहले जो पॉपुलर कॉलेज है वो लेडी हार्डिंग मेडिकल कॉलेज है। इसमें बीएससी नर्सिंग कोर्स करवाया जाता है इस कॉलेज में। तो अभी इसके बारे में ये क्लियर नहीं हुआ है कि इसमें एंट्रेंस एग्जाम नीट स्कोर पर होगा या फिर ये अलग से एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा, ये अभी क्लियर होना बाकी है। पिछली बार की बात करें तो दिल्ली के सभी कॉलेजेज में बीएससी नर्सिंग एडमिशन के लिए जो टेन प्लस टू स्कोर पर एडमिशन हुआ था, लेकिन एलएचएम ने अपना अलग से एंट्रेंस एग्जाम दिसंबर में कनेक्ट करवाया था बीएससी नर्सिंग के लिए। तो इस बार अभी ये क्लियर होना बाकी है कि नीट स्कोर पर होगा या फिर अपना अलग से एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा, तो ये इसके बारे में आपको बता दिया जाएगा। तो इसमें जो इसकी फ़ीस है वो seven thousand three hundred fifty five rupees है पर एनम। ये सबसे कम फीस की कॉलेज है, हॉस्टल इसमें फ्री है और ये इसमें एजुकेशन बहुत ही अच्छा है। स्टूडेंट की डिमांड दिल्ली में सबसे ज़्यादा इसी कॉलेज की रहती है। इसके बाद में हम बात करें Rajkumari Amrit Kaur college of nursing, यह गवर्नमेंट कॉलेज है। इसमें जो बीएससी नर्सिंग की जो टोटल सीटें हैं वो 76 सीट हैं। इसमें भी एडमिशन नीट स्कोर पर होगा। इसमें जो इसकी फ़ीस है वो 23,000 पर ईयर है। अगर आप इसमें हॉस्टल नहीं लेते हैं तो 6,000 पर ईयर इसमें फ़ीस होगी और मेस फीस इसमें 1,500 रुपीज़ होगी इस कॉलेज के अंदर। इसके बाद में हम इसमें आगे बात करते हैं अहिल्याबाई कॉलेज ऑफ नर्सिंग। यह भी गवर्नमेंट कॉलेज है, इसमें भी एडमिशन होगा, वो नीट स्कोर पर होगा। इसमें जो टोटल फीस है इसकी वो सिक्स थाउजेंड वन हंड्रेड रुपीज़ है, मेस की टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ है। इसमें टोटल फोर्टी सिक्स सीट हैं, इसमें थर्टी सिक्स प्लस सिक्स सीट्स हैं, सिक्स सीट्स इसमें ऑल इंडिया कैंडिडेट के लिए हैं, थर्टी सिक्स सीट्स हैं वो जो दिल्ली कैंडिडेट हैं उनके लिए हैं एटी फाइव परसेंट कोटा के लिए। तो इस प्रकार से आप अहिल्याबाई कॉलेज ऑफ नर्सिंग, इसकी जो साइट है A B C O N D U admission dot in है। मैं आपको साइट बताऊं, इसकी जो राजकुमारी अमृता कौर है उसकी R A K C O N dot com है और एल एच एम सी की साइट है वो L H M C dash H O S P dot G O V dot in है। तो ये इनके आप साइट देखते जा सकते हैं साथ साथ, और आप इसकी साइट पर लॉगिन करके इसके बारे में पूरी डिटेल भी ले सकते हैं, पूरी जानकारी भी ले सकते हैं। अभी इसके बाद में हम आगे बात करते हैं F N college of nursing. यह भी गवर्नमेंट कॉलेज है। इसकी जो फीस है वो सेवन थाउजेंड रुपीज़ है और इसमें जो मेस फीस है वन थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज़ है। इसमें यह गवर्नमेंट कॉलेज है, डी यू के अंडर आती है ये कॉलेज। तो इसमें भी एडमिशन है वो नीट स्कोर पर ही होगा और इसमें जो सीट है वो टोटल सेवेंटी सीट्स हैं। इसमें अलग-अलग सीट डिस्ट्रीब्यूशन दे रखा है, आप ये देख सकते हैं। इसमें इसका प्रोस्पेक्ट जारी हो चुका है, इसकी वेबसाइट पर जाके आप इसको देख सकते हैं।
मैं आपको बता दूं कि जो नीट स्कोर पर एडमिशन होंगे, नीट एग्जाम के बाद में इनके फॉर्म दोबारा से रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन किए जाएंगे, तो आप उस समय भी देख सकते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट कॉलेज है Holy Family College of Nursing. यह एक प्राइवेट कॉलेज है, इसके फॉर्म ऑलरेडी अप्लाई हो चुके हैं और आप इसका इंफॉर्मेशन ब्राउज़र डाउनलोड करके देख सकते हैं इसमें क्या-क्या कंडीशनें हैं आगे। तो ये एक प्राइवेट कॉलेज है। तो इस प्रकार से आप देख रहे हैं कि ये जो पांच कॉलेज हैं वो डीयू के अंडर आते हैं और इनमें बीएससी नर्सिंग कोर्स करवाए जाते हैं। इसके बाद में हम बात करें दूसरी यूनिवर्सिटी आईपी यानी गुरु गोविंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी, इसमें भी बीएससी नर्सिंग की सिक्स कॉलेजेज हैं। इसका इंफॉर्मेशन ब्राउचर ऑलरेडी डाउनलोड हो चुका है। इसमें आपने अगर अप्लाई करना है तो फिर से दोबारा से रजिस्ट्रेशन किए जाएंगे नीट रिजल्ट के बाद में। और बीएससी नर्सिंग के लिए इस बार जो एग्ज़ाम होना है वो इस बार एग्ज़ाम नहीं होगा, इसमें नीट स्कोर पर ही इसमें एडमिशन लिया जाएगा। इसमें बाकायदे लिखा हुआ है candidate must appear and qualify the NEET UG for admission in the academic session. तो ये लिखा हुआ है, आप इसमें देख सकते हैं। कॉलेज की बात करें तो इसमें टोटल जो छः कॉलेज हैं वो इस प्रकार से हैं। Laxmibai Batra college of nursing, इसमें बीएससी नर्सिंग की टोटल सिक्सटी सीट्स हैं। तो ये इसकी जो सिक्सटी सीट्स हैं, इसकी जो फीस है वो sixty two thousand three hundred rupees है इसमें। इसके बाद में बात करें यहाँ स्टीफन्स कॉलेज ऑफ नर्सिंग की बात करें तो इसमें टोटल फिफ्टी सीट्स हैं और इसकी भी फीस सेम ही है, sixty two thousand three hundred rupees fees है इसकी। इसके बाद में थर्ड कॉलेज जो वीएमएमसी है, Vardhman Mahavir medical college and Safdarjung hospital, इसमें बीएससी नर्सिंग कोर्स करवाया जाता है। इसमें भी टोटल फिफ्टी सीट्स हैं। इसके बाद में हम आगे बात करते हैं इसकी जो फीस की, तो सिक्सटी टू थाउजेंड इसकी फीस है पर ईयर की। इसके बाद school of nursing Hindu Rao hospital की बात करें तो इसमें बीएससी नर्सिंग की टोटल ट्वेंटी सीट्स हैं और इसकी जो फीस है वो फोर्टी टू थाउजेंड पर ईयर है इसमें। इसके बाद college of nursing Kasturba hospital की बात करें तो इसमें टोटल ट्वेंटी सीट्स हैं बीएससी नर्सिंग की और इसकी जो फीस है उस फीस की अगर हम बात करें तो ये फोर्टी टू थाउजेंड पर ईयर है इसमें। इसके बाद में नेक्स्ट हम बात करते हैं doctor Ram Manohar Lohia hospital college of nursing, doctor Ram Manohar Lohia, total fifty seats हैं इस कॉलेज के अंदर। तो इस प्रकार से ये कॉलेजें हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर। और इसमें जो एडमिशन होना है वो नीट स्कोर बेस पर ही एडमिशन होना है और इसके जो एप्लीकेशन फॉर्म है नीट का रिजल्ट आ जाने के बाद में दोबारा से ओपन होंगे, तो आप उस समय इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब हम बात करें जामिया हमदर्द यूनिवर्सिटी की, जिसके अंडर एक कॉलेज आती है, आ, उसके अंदर ten percent seat male candidate के लिए भी अवेलेबल हैं। तो आप इसकी वेबसाइट पर विजिट करके इसके बारे में पूरी जानकारी ले सकते हैं। तो इस प्रकार से मैंने आपको दिल्ली में बीएससी नर्सिंग की कॉलेजेस के बारे में जानकारी दी है। बाकी जानकारी आप इसकी वेबसाइट पर जाके अलग-अलग कॉलेजेस की वेबसाइट पर जाकर के आप देख सकते हैं। बाकी आपको इसी की वेबसाइट के साथ टच रहना होगा, क्योंकि मैं एमबीबीएस और जैसे यूजी और पीजी की अभी काउंसलिंग शुरू होंगी उसमें बिजी हो जाऊंगा, तो मैं इसके बारे में बीएससी नर्सिंग के बारे में डिटेल्ड वीडियो नहीं बना पाऊंगा। तो आप इन कॉलेजेस के साथ में टच रहें। तो मिलते हैं नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।